जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका gk gs wala में। दोस्तों आज हम कवर करने वाले हैं ba 4th semester sociology, social problems and social issue of development in India paper analysis करेंगे दोस्तों। देखेंगे आपके 40 में से कितने प्रश्न सही हुए हैं। ठीक है दोस्तों, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि अगले सेमेस्टर में भी हम लोग साथ साथ रहें। चलिए ठीक है दोस्तों, स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। इसमें पहला प्रश्न कह रहा था दोस्तों, इकोलॉजी शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया? तो ऑप्शन नंबर डी इसमें सही था दोस्तों, अर्नेस्ट हिकेल ने। दूसरा प्रश्न इसमें पूछा था, विश्व ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? तो दूसरे का ऑप्शन नंबर बी सही था दोस्तों, 16 सितंबर को विश्व ओजोन दिवस मनाया जाता है। तीसरा प्रश्न पूछा था दोस्तों, संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा कितने सतत विकास लक्ष्य निर्धारित किए गए हैं? तो इसमें ऑप्शन नंबर डी सही था दोस्तों, 17 एस डी जी एस। ठीक है, इसमें चौथा प्रश्न पूछा था, विकास की प्रकृति होती है, तो चौथे का ऑप्शन नंबर बी सही था दोस्तों, चक्रीय। अगला प्रश्न पूछा था, पांचवा प्रश्न दोस्तों इसमें, किसी समाज में अंतरपीढ़ी संघर्ष की समस्या तब उत्पन्न होती है जब वह समाज, तो पाँच का ऑप्शन नंबर इसमें सी सही था दोस्तों, संक्रमण की दशा में होता है। छठवां प्रश्न है दोस्तों, वर्तमान युग में अंतरपीढ़ी संघर्ष का एक प्रमुख कारण है, तो छह का ऑप्शन नंबर बी सही था इसमें, तीव्र सामाजिक परिवर्तन। सातवां प्रश्न है दोस्तों, विचलन का प्राथमिक एवं द्वितीयक विचलन के रूप में वर्गीकरण किसने किया? सात का ऑप्शन नंबर डी था इसमें दोस्तों सही, एडविन लेमर्ट। अगला प्रश्न इसमें था दोस्तों, आठवां प्रश्न था, मर्टन के अनुसार निम्नांकित में से कौन एक विचलन का प्रकार नहीं है? तो आठ का ऑप्शन नंबर सी सही था दोस्तों इसमें, अनुरूपता। अगला प्रश्न है, निम्नांकित में से कौन सी एक दशा सामाजिक समस्याओं से संबंधित है? तो नौ का ऑप्शन नंबर बी सही था दोस्तों, सामाजिक विचलन। ऑप्शन नंबर प्रश्न नंबर दस का रहा था दोस्तों, निम्नांकित में से कौन सा एक तत्व अपराध की कानूनी अवधारणा से संबंधित है? दस का ऑप्शन नंबर बी सही था दोस्तों, अपराधी इरादा। दोस्तों वीडियो अच्छा लगता है तो एक लाइक भी जरूर करिएगा दोस्तों, इतना मेहनत करते हैं आप लोगों के लिए। ग्यारहवां प्रश्न है दोस्तों, सोसाइटी एंड द क्रिमिनल्स पुस्तक के लेखक का नाम क्या है? तो ग्यारह का दोस्तों ऑप्शन नंबर बी सही था इसमें, एम जे सेंथना। प्रश्न नंबर बारह था दोस्तों, विचलन घटित होता है, तो इसमें ऑप्शन नंबर बी सही था, दोषपूर्ण समाजीकरण के कारण।
प्रश्न नंबर तेरह था दोस्तों, हिंदुओं में दहेज की समस्या विवाह के किस रूप से संबंधित है? तो तेरह का ऑप्शन नंबर बी इसमें सही था दोस्तों, ब्रह्म विवाह। प्रश्न नंबर चौदह है दोस्तों, कौन सा तत्व अंतरपीढ़ी संघर्ष से अनिवार्य रूप से संबंधित होता है? तो चौदह का ऑप्शन नंबर सी सही था, पारस्परिक विरोध। प्रश्न नंबर पंद्रह इसमें था दोस्तों, किस समाज में निर्धनता के मूल्यांकन के लिए निम्नांकित में से कौन सा मानदंड सही नहीं है? तो पंद्रह का ऑप्शन नंबर बी सही है, औद्योगिकरण का स्तर। प्रश्न नंबर सोलह का रहा दोस्तों, भारत सरकार द्वारा एंटी नारकोटिक एक्ट किस वर्ष पारित किया गया? सोलह का ऑप्शन नंबर सी सही है दोस्तों, वर्ष उन्नीस सौ पचासी। प्रश्न नंबर सत्रह का रहा है दोस्तों, अपराध का विभिन्नतायुक्त साहचर्य सिद्धांत किसने प्रस्तुत किया? तो सत्रह का ऑप्शन नंबर बी है दोस्तों, सदरलैंड। प्रश्न नंबर अट्ठारह का रहा था दोस्तों, इस कथन का प्रतिपादक कौन है कि अपराधी जन्मजात नहीं होते बल्कि समाज द्वारा बनाए जाते हैं? तो अट्ठारह का ऑप्शन नंबर ए सही था दोस्तों, इसमें सदरलैंड ने कहा था। प्रश्न नंबर उन्नीस है दोस्तों, भारत में सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम किस वर्ष पारित हुआ? ये मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न था दोस्तों, मैंने इसे बताया भी था। तो उन्नीस का ऑप्शन नंबर ए इसमें सही था, सन दो हज़ार। अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर बीस है, भारत में निम्नांकित में से किसे अल्पसंख्यक माना जाता है? तो इसमें ऑप्शन नंबर डी सही है दोस्तों, सभी को जैन, मुसलमान और ईसाई सभी अल्पसंख्यक हैं। इक्कीस का निम्नांकित में से लोक जीवन में भ्रष्टाचार की समस्या का संबंध किस दशा से है? इक्कीस का ऑप्शन नंबर सी सही था दोस्तों, इसमें विचलित व्यवहार का। प्रश्न नंबर बाईस है दोस्तों, सजातीय असामंजस्य का संबंध है। तो बाईस का इसमें ऑप्शन नंबर डी सही था दोस्तों, सांस्कृतिक भेदभाव से। प्रश्न नंबर तेईस था दोस्तों, किस समाजशास्त्री ने भारतीय समाज को मौलिक रूप से एक असमानताकारी समाज के रूप में स्पष्ट किया? तो तेईस का ऑप्शन नंबर इसमें ए सही था दोस्तों, लियो डीमो। प्रश्न नंबर चौबीस है दोस्तों, भारत में जाति इंगित करती है। तो चौबीस का ऑप्शन नंबर सी है दोस्तों, जन्म आधारित स्तरीकरण। प्रश्न नंबर पच्चीस का रहा था दोस्तों, सन 1931 की जनगणना में जे एच हट्टन ने दलित जातियों को निम्नलिखित में से किस नाम से संबोधित किया? तो 25 का ऑप्शन नंबर बी सही था दोस्तों, इसमें बाहरी जाति। प्रश्न नंबर छब्बीस है दोस्तों, कौन सी एक दशा आर्थिक विकास से संबंधित नहीं है? तो 26 का ऑप्शन नंबर डी सही था दोस्तों, जनसंख्या के आकार में कमी आर्थिक विकास की दशा से संबंधित नहीं था।
प्रश्न नंबर सत्ताईस है दोस्तों, भारत में स्त्रियों को पुरुषों के समान परिवार की संपत्ति में अधिकार देने का सामाजिक विधान किस वर्ष पास हुआ? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न ये भी था दोस्तों। प्रश्न नंबर ऑप्शन नंबर ए सही है दोस्तों, 1956 में। अगला प्रश्न है, भारत सरकार द्वारा घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण कानून किस वर्ष पारित किया गया? तो 28 का ऑप्शन नंबर ए है दोस्तों, सन 2005 में। प्रश्न नंबर उनतीस कह रहा है दोस्तों, भारतीय समाज में विवाह विच्छेद की स्वीकृति किस सिद्धांत पर आधारित है? तो उनतीस का ऑप्शन नंबर बी है दोस्तों, पितृसत्ता का सिद्धांत के आधार पर। ठीक है, आगे बढ़ते हैं दोस्तों, ये क्वेश्चन भी मैंने कराया था। प्रश्न नंबर तीस, एशियन ड्रामा पुस्तक किसने लिखी है? तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही है, गुन्नार मिर्डल। प्रश्न नंबर इकतीस कह रहा है दोस्तों, वर्ल्ड सिस्टम एनालिसिस पुस्तक किसने लिखा है? तो इसमें दोस्तों थर्टी वन का ऑप्शन नंबर बी इसमें सही था, इमानुएल वारस्टीन, वालारस्टीन। ठीक है, आगे बढ़ते हैं दोस्तों, पर निर्भरता के सिद्धांत से कौन संबंधित है? तो बत्तीस का ऑप्शन नंबर सी है दोस्तों, समीर अमन। दोस्तों ये क्वेश्चन हमें डाउट है, अगर आप लोगों को पता होगा तो आप लोग कमेंट करके बताइएगा ताकि हमारे अन्य साथियों को भी प्रश्न नंबर बत्तीस का सही उत्तर पता चल सके। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर तैंतीस है दोस्तों, होजलेट्स ने उद्यमिता के विकास के लिए किन समूहों को उपयुक्त माना है? तो तैंतीस का ऑप्शन नंबर सी है दोस्तों, सांस्कृतिक रूप से सीमांत समूह को। ठीक है, प्रश्न नंबर चौंतीस कह रहा है, निर्भरता सिद्धांतवादी मानते हैं कि, तो चौंतीस का इसमें दोस्तों हमें डाउट लग रहा है, इस क्वेश्चन का हमें उत्तर मिला ही नहीं है। अगर आप लोगों को पता है तो आप लोग कमेंट करके बताइएगा जरूर। ठीक है, आगे बढ़ते हैं दोस्तों। प्रश्न नंबर पैंतीस कह रहा है, द वेल्थ ऑफ नेशंस पुस्तक किसने लिखी है? ये भी क्वेश्चन मैंने कराया था दोस्तों। पैंतीस का ऑप्शन नंबर ए है इसमें, एडम स्मिथ। प्रश्न नंबर छत्तीस है दोस्तों इसमें, प्रश्न नंबर छत्तीस है, निम्नांकित में से कौन सतत विकास की रणनीति का भाग नहीं है? तो छत्तीस का ऑप्शन नंबर बी है दोस्तों, निजी वाहनों में कमी तथा सार्वजनिक यातायात को बढ़ावा। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर सैंतीस है दोस्तों, मानव विकास सूचकांक से संबंधित कौन सी दशा आवश्यक है? तो सैंतीस का ऑप्शन नंबर डी सही है दोस्तों, यह सभी लंबा और स्वस्थ जीवन होना चाहिए, ज्ञान में वृद्धि होना चाहिए, सभ्य जीवन की दशाएं होनी चाहिए। ठीक है, प्रश्न नंबर अड़तीस है दोस्तों, मानव विकास सूचकांक से संबंधित भारतीय मूल के किस व्यक्ति को नोबेल पुरस्कार मिला? तो अड़तीस का ऑप्शन नंबर डी है दोस्तों, अमर्त्य सेन को मिला था। कब मिला था इनको? उन्नीस सौ अंठानवे में। ठीक है, आगे बढ़ते हैं दोस्तों, प्रश्न नंबर उनतालीस है, प्रश्न नंबर उनतालीस कह रहा है दोस्तों, कौन सा सतत विकास लक्ष्य एस डी जी सबके लिए जल और स्वच्छ हेतु सतत प्रबंध द्वारा उपलब्ध सुनिश्चित करता है? उनतालीस का ऑप्शन नंबर बी है एस डी जी सिक्स। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर चालीस कह रहा है दोस्तों, लास्ट प्रश्न है, the theory of economic growth पुस्तक किसने लिखी है? यह भी मैंने कराया था दोस्तों। तो चालीस का इसमें ऑप्शन नंबर ए सही था, डब्ल्यू ए लेविस। आपके कितने क्वेश्चंस चालीस में से सही हुए हैं दोस्तों, कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा। मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।